नमस्कार दोस्तों, मैं संजय आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं एम टी फोर के रिगार्डिंग, और यहाँ पर कुछ लोगों ने मुझसे कमेंट्स किया है कि सर आपने trading के रिगार्डिंग Delta exchange के बारे में बात की थी और Delta exchange पे लेकिन कैसे काम करना है, कैसे काम करके उसमें पैसा कमाया जाता है या फिर पर ट्रेड उसमें कैसे क्या मार्जिन लगता है, वो सारी बातें हमें क्लियर करके बताएं। तो चलिए दोस्तों, मैं आप सभी क्वेश्चन के आंसर आपको बिल्कुल क्रमवाइज देना चाहता हूं और कैसे Delta exchange के अंदर काम होता है वो सारी चीज़ें मैं आपको क्लियर करना चाहता हूं। तो मैं आपको लिए चलता हूं सबसे पहले Delta exchange पे। तो ये रहा अपना Delta exchange, ठीक है। तो Delta exchange में शुरुआत से यहाँ पर शुरुआत करता हूँ। यहाँ पर जैसे आप Delta exchange पे आते हो तो यहाँ पर आपको सिंपल सा अपना अकाउंट लॉगिन करना है। आपको अकाउंट कैसे ओपन करना है मैंने आपको बता चुका हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा ये मार्केट लिखा होगा, फ्यूचर लिखा होगा, ऑप्शन लिखा होगा और मोर लिखा होगा। तो आपको सिंपल सा मार्केट पर क्लिक कर देना। जैसे आप मार्केट पे क्लिक करते हो तो इस तरह से देखिएगा आपको मार्केट की यहाँ पर विंडो ओपन होके आ जाती है। इसमें आपका देखिएगा ऑप्शन, फ्यूचर और एनालिसिस सारी चीजें यहाँ पर आ जाती है। आप यहाँ पर सिंपल सा फ्यूचर पे क्लिक कर सकते हैं। फ्यूचर पे क्लिक करके आप यहाँ से भी इसको क्लिक कर सकते हो या फिर ऊपर जो फ्यूचर लिखा है यहाँ पर भी आप डायरेक्टली क्लिक करके फ्यूचर पे आ सकते हो। लेकिन इस पे फ्यूचर पे क्लिक करके डायरेक्ट आओगे तो आपका जो भी चार्ट आपने लास्ट टाइम ओपन किया था वो आपका शो करेगा। लेकिन मैंने जो आपको तरीका बताया था उसके अकॉर्डिंग अगर आते हो तो यहाँ पर आप आ जाते हो। अब सिंपल सा देखिएगा, अब यहाँ पर क्वेश्चन ये आता है कि हम इसके माध्यम से, Delta exchange के माध्यम से किन किन के ऊपर हम काम कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा, बताना चाहूंगा आपको, देखिए सबसे पहले बिटकॉइन मिल जाता है, इथेरियम मिल जाता है, बाकी अदर जो अपनी crypto करेंसीज है वो आपको यहाँ पर मिल जाती है, ठीक है। यह exchange सिर्फ और सिर्फ crypto में ही काम करवाता है। अगर आप सोच रहे हो कि मैं इसके फॉरेक्स के अंदर काम कर लूँ, फॉरेक्स की मतलब जो करेंसी होती है उसके अंदर काम कर लूँ, तो सब नहीं होगा, ठीक है। ये सिर्फ और सिर्फ crypto के लिए यहाँ पर इंडिया के अंदर इसमें परमिशन मिली है। तो अब सर बात आती है कि इस पर काम कैसे करना है, कैसे इसमें मतलब कि ट्रेड किया जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, जैसे कि यहाँ पर बिटकॉइन पे आएंगे तो जैसे ही बिटकॉइन में क्लिक करता हूँ तो मैं बिटकॉइन के ऊपर सारी चीजें आपको बताना चाहूंगा। जैसे मैंने बिटकॉइन के ऊपर क्लिक किया तो देखिएगा बिटकॉइन का मुझे चार्ट यहाँ पर शो कर रहा है और बिटकॉइन के यहाँ पर देखिएगा ऊपर देखिएगा तो यहाँ पर कितना वॉल्यूम हुआ है, कितना वॉल्यूम हुआ है, यहाँ पर ओपन इंटरेस्ट कितना है और आज देखिएगा कितना परसेंट लगभग मार्केट में चेंजेस हुआ है, वो सारी बातें आपको देखने के लिए यहाँ पर मिल जाती है। और आप जैसे राइट साइड में आते हो तो यहाँ पर देखिएगा बाय डिफॉल्ट आपको बाय लॉन्ग ये आपको एक मिल जाता है और अगर आप सेलिंग करना चाहते हो तो सेल शॉर्ट का आपको ऑप्शन यहाँ पर मिल जाता है। तो सिंपल सा अगर बाय लॉन्ग पे आप क्लिक कर रहे हो तो यहाँ पर देखिएगा नीचे बाय का बटन आएगा, इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो वहां पर आप बाय हो जाओगे, सेलिंग करोगे तो यहाँ पर सेल हो जाओगे। और यहाँ पर देखिएगा बताना चाहूंगा आप बाय भी कर सकते हो और सेल भी कर सकते हो। अब सिंपल से हम बाय पे हम यहाँ पर आता है और यहाँ पर इसके जस्ट नीचे वाला जो है यहाँ पर लिवरेज जो लिखा है उसमें हम यहाँ पर क्लिक करके देखते हैं आखिर ये क्या है। तो बताना चाहूंगा लिवरेज मतलब होता है भाई आपके पास जितना आपने अकाउंट में पैसा है उसका कितना गुना आप लिवरेज यूज करना चाहते हो।
तो यहाँ पर देखिएगा ये लिवरेज जो है एक गुना, दस गुना, पच्चीस गुना, पचास गुना, सौ गुना, डेढ़ सौ गुना, दो सौ गुना, जो भी आप पे इच्छा हो। यानी कि सिंपल सी बात है, जो अमाउंट हमने इसके अंदर ऐड कर रखा है उसकी अगर मैं 200 गुना अगर लिमिट यूज करना चाहूं तो ये लिमिट मेरी आ रही है। अगर 100 गुना यूज करना चाहूं तो लगभग ये लिमिट आ रही है। तो इस तरह से आप मतलब कि यहाँ पर लिमिट ले सकते हो, ठीक है। ये सर आप पे डिपेंड करता है, आप लिमिट यूज करना चाहते हो कि नहीं करना चाहते हो। यहाँ पर इस तरह से आप लिमिट को यूज कर सकते हो, यहाँ पर देख सकते हैं, ये देखिएगा, ठीक है। अब हम थोड़ा सा नीचे आते हैं। अब यहाँ पर लिखा आता है साहब, क्या आता है, लिमिट, मार्केट और स्टॉप लॉस लिमिट, ठीक है। लिमिट मतलब होता है आप कोई भी जब ऑर्डर लगाते हो, जैसे कि आप जब काम करते हो ऑप्शंस में या फिर कि कैश फ्यूचर में, तो लिमिट ऑर्डर मतलब क्या होता है, आपके अकॉर्डिंग आप डिसाइड करो, ठीक है, कितनी प्राइस पे मुझे एंट्री करना है, ठीक है। अब जैसे कि मान के चलिए अभी बिटकॉइन चल रहा है अपना इकसठ हज़ार दो सौ, तो मुझे इकसठ हज़ार दो सौ पचास के ऊपर एंट्री करना है, पहले ही नहीं करना, ठीक है। और जैसे क्वांटिटी कितनी करना है, जैसे कि मान चलिए 250 में ज़्यादा आगे लगा दिया, जैसे कि मान चलिए 150 के ऊपर मुझे एंट्री करना है, ठीक है। अब आता है यहाँ पर काउंट। काउंट मतलब होता है, वो देखिए यहाँ पर लिखा होगा वन काउंट बराबर जीरो दशमलव जीरो जीरो वन बीटीसी, ठीक है। अगर यहाँ पर आप टेन काउंट करोगे तो वहां पे क्या होगा, वहां पर जीरो दशमलव जीरो वन बीटीसी हो जाएगा। सौ काउंट अगर करोगे तो वहां पे क्या होगा, लगभग यहाँ पर आप मतलब कि बिटकॉइन की क्वांटिटी बढ़ जाती है, सिंपल सी बात है। जैसे यहाँ पर सपोज कीजिए मैं एक बिटकॉइन मतलब कि एक काउंट अगर मैं यूज करता हूं तो कितना लिखा आ रहा है, zero point zero zero one BTC. अगर मैं इसको दस कर रहा हूं तो कितना हो गया, जीरो दशमलव जीरो वन जीरो। अगर हंड्रेड करता हूं तो जीरो दशमलव जीरो सर जीरो दशमलव हंड्रेड बीटीसी। अगर इसको हजार कर देता हूं तो यहां पर एक बिटकॉइन मतलब मैं इसमें ट्रेड करना हूं, तो ठीक है। यहां पर जैसे आप जितनी क्वांटिटी आप इसमें ऐड करोगे तो यहां पर आपके बैलेंस के अकॉर्डिंग वहां पर वो लिखी आ जाएगी। जैसे देखिएगा मेरे अकाउंट में कितना है, लगभग चौंसठ बिट मतलब कि यूएसडी है मेरे पास। तो अगर मैं यहाँ पर अगर हंड्रेड मतलब इसमें काम करूंगा क्वांटिटी में तो इजीली मैं काम कर सकता हूँ। यहाँ पर देखिएगा लगभग मार्जिन जो यूज हो रहा है वो लगभग तीस डॉलर यहाँ पर यूएसडी लगभग यहाँ पर मार्जिन यूज हो रहा है। अगर मैं दस मतलब कि क्वांटिटी में काम करना चाहता हूँ, यहाँ पर देखिएगा लगभग तीन डॉलर का यहाँ पर यूज हो रहा है। और अगर आपके पास मार्जिन कम है, आप बिल्कुल चाहते हो कि नहीं यार मैं तो कम से कम में काम करना चाहता हूँ, तो आप एक में भी कर सकते हो। यहाँ पर देखिएगा जीरो दशमलव थ्री वन यूएसडी का डॉलर मतलब कि यहाँ पर यूज हो रहा है, ठीक है। यानी कि कम से कम पैसे में भी आप यहाँ पर काम कर सकते हैं, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं कि भाई आपके पास ज्यादा पैसा तो ही आप काम करोगे, ठीक है। कम से कम पैसे में यहाँ पर आप काम कर सकते हो, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। अब सर बात आती है यहाँ पर देखिएगा जो भी आपका अवेलेबल मार्जिन होगा वो यहाँ पर आपको यूएसडी के फॉर्म में लिखा आता है। लेकिन हम इंडियन लोग हैं सब, हमें चाहिए कि हमारा कितना पैसा है हमें डायरेक्ट दिखना चाहिए। तो सिंपल सा आप यहाँ पर वॉलेट पे आओगे, ये देखिए बना है, इस पर जैसे आप क्लिक करोगे तो क्या होगा, यहाँ पर लिखा होगा कि ये देखिए कितना है, ये देखिएगा अमाउंट मतलब कितना है अकाउंट बैलेंस आपका ये रहा चौंसठ डॉलर, यहाँ पर इक्विटी मतलब इसके अंदर आपका ये है। अगर कोई ट्रेड आप करते हो तो यहाँ पर लिखा आता है ब्लॉक एज मार्जिन, वो आपको यहाँ पर लिखा आता है। और जो भी आपका अनरियलाइज कैश प्रॉफिट मतलब कि प्रॉफिट लॉस जो चलता है वो यहाँ पर आपको आता है, ठीक है। सारी चीज मैं आपको बताऊंगा, ट्रेड करके भी आपको बताऊंगा कैसे क्या होता है। यहाँ पर देखिए लिखा भी है वन यूएसडी बराबर एट्टी फाइव रुपीज, ठीक है। तो यहाँ तक ये चीज आपको क्लियर है। अब सर जैसे कि मान के चलिए बात कर लेते हैं कि भाई अब trading करते हैं उस टाइम पे कैसे क्या होता है, थोड़ा वो समझ लेते हैं। सपोज कीजिए यहाँ पर मैं एक बाय करता हूँ, मतलब कि एक क्वांटिटी यहाँ पर मैं बाय कर लेता हूँ। ज्यादा मैं आपको करके नहीं दिखाऊंगा, सिंपल सा एक क्वांटिटी सर, एक क्वांटिटी में हालांकि आपको दिक्कत आएगी क्योंकि मैं मुझे लग रहा है कि आप चीज़ें समझ नहीं पाओगे। तो मैं 10 क्वांटिटी में डेमो के लिए मैं यहाँ पर यूज करना चाहता हूँ। यहाँ पर मैं देखिए बाय की यहाँ पर लिखा आ रहा है, मार्जिन इतना यूज हो रहा है, सिंपल सा। इस पर जैसे मैं बाय पे क्लिक करूंगा तो बाय पे क्लिक करने के बाद देखिएगा यहाँ पर लिखी आएगी क्या है, ऑर्डर वैल्यू आ रही है, यानी कि ऑर्डर वैल्यू मतलब इतना यूएसडी आप यूज कर रहे हो, ठीक है। हालांकि मार्जिन हम लोग यूज कर रहे हैं, बल्कि एक्चुअली अगर मैं बिना मार्जिन के ट्रेड करता तो यहाँ पर कितना होता, मार्जिन इतना लगता। अभी मैं मार्जिन के थ्रू काम कर रहा हूँ, कितना, लगभग मैं 200 गुना मार्जिन के थ्रू काम कर रहा हूँ, इसलिए मुझे यहाँ पर 3 यूएसडी लग रहा है। मेरे पास कितना बैलेंस अवेलेबल यहाँ पर आप मुझे शो कर रहा है। अनलिमिट प्राइस, यानी कि भाई मार्केट के अंदर देखिएगा अभी करंट में मैंने यहाँ पर लिमिट ऑर्डर डाला था, ये आपको सामने दिखाई दे रहा। तो लिमिट प्राइस अगर आपने डाली है तो यहाँ पर लिखा आएगा। अगर आप जैसे कि यहाँ पर मार्केट में अभी करंट में लिक्विडिटी प्राइस जो मार्केट करंट में चल रहा है वो उसकी प्राइस आपको यहाँ शो कर रही है और लोट साइज यहाँ पर शो करेंगे, ठीक है। तो मैं लिमिट लिमिट प्राइस थोड़ा हटाना चाहता हूँ। जैसे मैं फिर से जाता हूँ यहाँ पर मैं लिमिट प्राइस जो मैंने दे रखी है उसको हटा देता हूँ, मैं मार्केट पे क्लिक कर देता हूँ। मार्केट मतलब क्या, जो भी मार्केट में प्राइस चल रहा होगा उसको मेरा ये ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो मैं मार्केट प्राइस पे आता हूँ और सिंपल से यहाँ पर मैं दस क्वांटिटी यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर इसको मैं बाय पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। जैसे मैंने क्लिक किया यहाँ पर देखिएगा लिखा है ऑर्डर सबमिटेड, यहाँ पर लिखा आ चुका है कि ऑर्डर हमारा सबमिट हो चुका है, यहाँ पर सारी चीजें लिखित में आ गई है। तो जो ऑर्डर हमने ट्रेड किया है वो हमें कहाँ दिखेगा, थोड़ा आप नीचे आओगे तो यहाँ पर लिखा होगा पोजीशन, पोजीशन जो लिखा होगा यहाँ पर आप आओगे तो यहाँ पर इस तरह से आपको जानकारी मिल जाएगी भी आपका ऑर्डर कैसे क्या हुआ है, कितने पे आपने एंट्री किया, वो सारी आपको प्राइसें यहाँ पर मिल जाएगी। अब देखिएगा यहाँ पर देखिए यूएसडी आपका कितना मतलब कि यूएसडी मतलब डॉलर आपका लगा है इससे मतलब ट्रेड करने में, वो आपको यहाँ शो कर रहा है। हालांकि हमने मार्जिन का यूज किया, ठीक है। अब एंट्री प्राइस आती है साहब, एंट्री प्राइस मतलब हमने कितने पे एंट्री किया है वो प्राइस आपको यहाँ पर दिखाई देगी। अब यहाँ पर आता है सर ये देखिएगा इंडेक्स प्राइस। इंडेक्स प्राइस मतलब क्या होगा कि मार्केट में करंट में जो प्राइस चल रही होती है वो मतलब कि इंडेक्स मतलब कि इंडेक्स की जो प्राइस चल रही है यहाँ पर शो करेगी। अब एक आता है मार्केट प्राइस। मार्केट प्राइस मतलब होता है कि सर जो भी आपकी मार्केट में अभी लाइव प्राइस चल रही है वो आपको यहाँ शो करेगा। इंडेक्स प्राइस मतलब क्या होना, लास्ट trading प्राइस हम लोग चेक करते हैं, वो लास्ट एलटीपी प्राइस यहाँ पर ये शो आपको करती है। तो ये इंडेक्स प्राइस मतलब होती है एलटीपी प्राइस, मार्केट प्राइस मतलब जो भी आपको यहाँ पर सामने मार्केट में प्राइस दिखाई दे रही है वो प्राइस।
ठीक है, अब यहाँ पर आता है लिक्विडिटी प्राइस। ठीक है, इसका मतलब ये होता है कि भाई यहाँ पर हमने जो काम किया है वो यहाँ पर इसमें ऑटोमेटिक एसएल लग जाता है। ऑटोमेटिक इन द सेंस, अगर आप जैसे कि मान के चलिए यहाँ पर आपने बाय कर लिया इसको, अब भाई आपको नहीं पता कि भाई मार्केट अगर घटेगा तो क्या होगा, बढ़ेगा तो क्या होगा, आपने सिंपल सा बाय कर लिया। लेकिन Delta exchange के अंदर ये फैसिलिटी होती है कि ऑटोमेटिक अगर आपका यहाँ पर आपने जो बाय किया जिस प्राइस से, अगर मार्केट वहां से नीचे आ जाता है तो यहाँ पर आपको एक लिखी आती है लिक्विड प्राइस। ठीक है, एस्टिमेट लिक्विड प्राइस आपको यहाँ पर आती है। इसका मतलब होता है कि इस प्राइस पर अगर मार्केट आ, आ चुका है, जैसे कि आ जाएगा नीचे इस प्राइस पे, तो आपका ऑटोमेटिक ऑर्डर यहां से स्कोर ऑफ कर दिया जाएगा। ठीक है, यानी कि भले आपने स्टॉप लॉस लगाया है या नहीं लगाया, Delta exchange को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। वो सिंपल सा जैसे ही आप इस प्राइस पे मतलब मार्केट आएगा तो आपका ऑर्डर यहां से एग्जिट हो जाएगा, आप मार्केट से एग्जिट कर जाओगे। ठीक है, अब यहाँ पर थोड़ा और आगे आते हैं तो यहाँ पर लिखा होता है मार्जिन। मार्जिन मतलब कि इसके ऑर्डर में, पर्टिकुलर ऑर्डर में मुझे कितना मार्जिन यहाँ पर मेरा ब्लॉक हुआ है वो यहाँ पर लिखा आता है। अब यहाँ पर ये आता है टॉकअप लिखा आता है यहाँ पर ऑटो टॉकअप। अगर इसको आप ऑन कर दोगे, ठीक है, अगर इसको आप ऑन कर दोगे तो क्या होगा, ये जो प्राइस है इस पे अगर मार्केट आएगा तो भी आपका यहाँ पर जो ए, मतलब कि ऑर्डर है वो एग्जिट नहीं होगा। ठीक है, मैं इसको हालांकि अधिकतर इसको ऑफ रखता हूँ क्योंकि भाई मार्केट है ना, कभी भी कुछ भी कर सकता है, तो क्यों ना अगर इसका फायदा मिल रहा है ऑटोमेटिक वाला तो इसको हम यूज करें। अब यहां पर आता है अनरियलाइज प्रॉफिट एंड लॉस। इसका मतलब होता है अभी करंट में जो लाइव प्राइस चल रहा है उसके अकॉर्डिंग आपको कितना प्रॉफिट लॉस चल रहा है वो आप यहां पर चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो जिस प्राइस से हमने मतलब कि अभी जो ऑर्डर मतलब कि एंट्री किया है इकसठ एक सौ सतासी से, वहां पर देखिएगा मार्केट अभी यहां पर चल रहा है तो आपका अनरियलाइज लॉस प्रॉफिट आपको यहाँ शो करता है। ठीक है, तो सारी चीजें मैं आपको बता चुका हूं। इस तरह से मतलब कि यहां पर सारी चीजें हम चेक कर सकते हैं। तो ये तो सर आ गया। अब यहां पर देखिएगा अनरियलाइज जो लॉस प्रॉफिट है वो मुझे दिख रहा है सर यूएसडी में। सर मुझे समझ में नहीं आ रहा कि यार क्या करूं, मुझे कितना पैसा मिल रहा है, मैं यहां पर समझ नहीं पा रहा हूं। तो वहां पर हम लोग करेंगे क्या, हम सिंपल से यहां पर ये करेंगे कि हम यहां पर थोड़ा ऊपर आएंगे और जैसे मतलब यहां पर मेरा वॉलेट है ना, इसमें मैं क्लिक करूंगा तो यहां पर जैसे मैं आपको बताया था ना थोड़ी देर पहले कि ब्लॉक मार्जिन यहां पर लिखा होगा, तो यहां पर मुझे मेरी करेंसी के अंदर आईएनआर के अंदर वैल्यू शो कर रही है। जैसा मेरा तीन डॉलर यहां पर ब्लॉक हुआ है तो तीन डॉलर की वैल्यू कितनी है, दो सौ साठ रुपए। और कितना मुझे कैश मतलब कि यहाँ पर यहाँ लिखा था एनालाइज कैश फ्लो, मतलब कितना लॉस प्रॉफिट मेरा चल रहा है वो मुझे यहाँ पर दिख रहा है, वो मेरी करेंसी के हिसाब से दिखाई दे रहा है, यानी कि इंडियन करेंसी के हिसाब से। तो देखिएगा मुझे कितना प्रॉफिट लॉस हो रहा है यहाँ पर दिखाई दे रहा है, देखिएगा अभी डेढ़ रुपए का प्रॉफिट हो रहा है। ठीक है, इस तरह जितना आपका प्रॉफिट होता है आपको यहाँ पर दिखाई देता है। ठीक है, और यहां से जो भी मतलब कि आपका लॉस प्रॉफिट होगा वो आपको इक्विटी में यहां पर शो करेगा, और आपका जो अकाउंट बैलेंस है उसमें जब मतलब कि आप जो इसको क्लोज कर देते हो लॉस प्रॉफिट को, तो वहां पर ये टोटली यहां पर शो कर जाता है। ठीक है, अब सर एक क्वेश्चन आता है कि एक क्वेश्चन मेरे पास आया था कि सर हम जो ट्रेड करते हैं तो उसमें सर हमारा ब्रोकरेज चार्ज कितना क्या लगता है, थोड़ा वो बताएं।
तो मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। अब देखिएगा जैसे ही मान के चलिए, तो जैसे मैं यहाँ पर देखिएगा फल्स पे क्लिक करता हूँ, इस पर जैसे मैं क्लिक करूंगा तो यहाँ पर जितने मैंने ट्रेड किए हैं उनकी सारी वैल्यू मुझे शो करेगी और उसके अंदर मुझे कैसे क्या लॉस प्रॉफिट हुआ वो सारी वैल्यू यहाँ पर मेरे को देखने के लिए मिल जाती है। अब यहाँ पर देखिए कितने क्वांटिटी मैंने ट्रेड किया यहाँ पर मिल जाएगा और एग्जीक्यूटिंग प्राइस क्या थी वो यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है, कितना मतलब किस टाइम मेरा डॉलर लगा था वो यहाँ पर मुझे मिल जाता है देखने के लिए, सारी चीज़ मिल जाएंगी, ठीक है। और ये टाइप मेरा कौन सा था वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। अब यहाँ पर लिखा आता है साहब trading फीस, ये वाला हमें यहाँ पर ये, ये देखना है trading फीस वाला। तो यहाँ पर देखिए करंट में जो मैंने अभी ट्रेड किया करंट में, उसमें मुझे trading फीस कितनी देनी पड़ेगी, जीरो दशमलव थ्री टू, zero point three two, यानी कि मुझे लगभग है ना zero point two three two USD देना पड़ेगा, ठीक है। इसके वैल्यू आप निकाल लीजिएगा, ठीक है, जितने भी हो। तो यहाँ पर ये मेरी trading फीस लगी है। इसके पहले मैंने ट्रेड किया था वो मैं लगभग पचास क्वांटिटी से किया था, वहां पर मुझे trading फीस लगी थी one point six two USD, ठीक है। तो ये trading फीस आपको यहाँ पर लगती है, तो उसके रिगार्डिंग आप यहाँ पर चेक कर सकते हो, ठीक। कहाँ जाना आपको, फाइल्स में जाना है, यहाँ पर आप यहाँ पर जाके उसमें trading वैल्यू कितनी आपकी हो रही है, कितनी फीस लग रही है, वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। लॉस प्रॉफिट आपको चेक करना है, पोजिशन पे आप जाओगे यहाँ से आप चेक कर सकते हो आपको कितना रियलाइज लॉस प्रॉफिट यहाँ पर हो चुका है, वो आप चेक कर सकते हो। अब सपोज कीजिए आपको यहाँ पर एक डॉलर का प्रॉफिट हुआ, मैं किसको एक एग्जाम्पल लेके थोड़ा समझा देता हूँ, क्योंकि भाई जो लोग हैं वो कम से कम चीज को समझें। अब सपोज कीजिए भाई आपको यहाँ पर एक डॉलर का प्रॉफिट हुआ, ठीक है। अब trading फीस कितनी लग रही है, trading फीस अपनी लग रही है, यहाँ पर देखिएगा trading फीस हमारी लग रही है जीरो पॉइंट थ्री टू, ठीक है। तो उसमें माइनस हम करेंगे जीरो पॉइंट थ्री टू, ठीक है, यानी कि अभी आप sixty, zero point sixty eight यहाँ पर आप इसमें प्रॉफिट में हो। तो भाई यहाँ पर आपकी जो भी फीस लगेगी वो आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगी, या उससे आप पता कर सकते हो भी मेरा तो ये फीस लग रहा है, इसके ऊपर जो रहेगा वो मेरी कमाई है। तो आप जब भी ट्रेड करो तो भाई अपनी जो trading फीस है उसको पहले चेक कर लेना, इसके ऊपर ही मतलब कि प्रॉफिट बुक करना। ऐसा मत करना कि भाई आपका प्रॉफिट हो रहा जीरो पॉइंट थ्री टू और आप मतलब कि zero point three two fees भी आपकी लग गई और उसी में आपने मतलब क्या किया उसमें एग्जिट कर दिया, तो क्या होगा आपको सर यहाँ पर मुनाफा दिखाई नहीं देगा, आप बोलोगे अरे यार तो नुकसान हो रहा है। अभी देखिएगा यहाँ पर लगभग अड़तीस रुपए का मुझे प्रॉफिट यहाँ पे शो कर रहा है, ये आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर इतना मुझे प्रॉफिट शो कर रहा है और लगभग डॉलर में चेक करूं कितना है, लगभग जीरो पॉइंट फोर सिक्स, यानी कि भाई मेरा थ्री टू तो मतलब कि मेरा वो लग जाएगा, इसके ऊपर जो बचेगा वो मेरे अकाउंट में ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पर अभी मैं प्रॉफिट अगर बुक करना चाहूँ तो भी मैं प्रॉफिट बुक कर सकता हूँ, लगभग मुझे दस पंद्रह जीरो पॉइंट दस पंद्रह पॉइंट का समथिंग लगभग मैं प्रॉफिट मिल सकता है, ठीक है। तो इस तरह सर यहाँ पर हम काम करते हैं, इस तरह सब चीज़ें चेक करते हैं। अगर आप चाहते हो पूरे जितने आपने ऑर्डर किए हैं और उसमें ऑर्डर हिस्ट्री पे जाके सारी चीज़ें आप चेक कर सकते हो, कितने आपने ऑर्डर किए हैं अभी तक, कितना क्या आपका लॉस प्रॉफिट है, आप यहाँ पर सारी वैल्यू चेक कर सकते हो ऑर्डर के माध्यम से। जो भी देखिएगा अपनी फीस लगी यहाँ पर आपको जानकारी मिल जाती है।
ठीक है, जैसे इसके पहले मैंने ट्रेड किया था वहाँ पर सात यूएसडी मैंने कमाए थे, तो वहाँ पर इसकी जानकारी मिल गई है। और यहाँ पर जो भी मैं इसका ट्रेड जब क्लोज करूंगा, ट्रेड जब क्लोज करूंगा ये वाला, तो उसका वैल्यू मुझे शो कर जाएगा। और दिखाना चाहूंगा जो भी जो अपनी इसमें फीस लगती है, trading फीस, वो एक तरफ लगती है। आप बाय करो या सेल करो एक तरफ लगी। जैसे मैं यहाँ पे इसको बाय किया था तो शुरू मेरी यहाँ पे फीस लग चुकी थी, जब मैंने इसको एग्जिट किया तो वहां पर देखिए मेरी कोई फीस नहीं लगी। ठीक है, तो ये मेरा अभी करंट में पोजीशन चल रहा है, इसको मैं एग्जिट करना चाहूंगा क्योंकि मुझे लग रहा है मार्केट के अंदर गिरावट आने वाली है। तो सिंपल सा हम यहाँ पर कुछ अलग करने वाले हैं, सेल करेंगे इसको। एग्जिट करने के लिए यहाँ पर देखिए आप लिखा आता है क्लोज ऑल पोजीशन। आप इस पर जैसे ही क्लोज करते हो तो क्या होगा, आपकी जो भी पोजीशन होगी वहां पे कंफर्मेशन मांगेगा, क्लोज करना चाहते हो कंफर्म पे क्लिक कर दीजिएगा तो आपकी पोजीशन यहाँ से क्लियर हो जाती है, पोजीशन यहाँ से स्कोर अप हो जाती है। ठीक है, ये देखिएगा स्कोर अप यहाँ पर पोजीशन हो चुकी है। ये देखिए मैंने डेमो मतलब कि आपको बताया था, हमें जो प्रॉफिट कमाने का यहाँ पर कोई ऐसा लालच नहीं था, इस वजह से मैंने यहाँ पर कोई वेट नहीं किया। यहाँ पर देखिएगा आपकी पोजीशन यहाँ पे लिखा था वन, वो यहाँ से एग्जिट हो चुका है। और यहाँ पर देखिए कोई अभी ऑर्डर ऑर्डर नहीं है। यहाँ पर एफ I S में अंदर जाओगे तो यहाँ पर देखिएगा अभी हमारे साथ क्या हुआ वो हम चेक कर सकते हैं। ये हमारी फीस लगी इतनी। अब आते हैं हम ऑर्डर हिस्ट्री पे, अगर आते हैं यहाँ पर देखिएगा ये हमारी ऑर्डर हिस्ट्री है रही। ठीक है, तो यहाँ पर देखिएगा हमें सारी चीजें दिखाई देती है। हमारा प्रॉफिट होगा तो भी हमें दिखाई देगा और लॉस होगा तो भी हमें यहाँ पर दिखाई देगा। अब सर यहाँ पर लिखा आया कि भाई ये आपकी मतलब कि फीस लगी ये वाले, ठीक है, तो आपकी इसमें यहाँ पर क्या हुआ, फीस आपकी जो लगी है यहाँ को यहाँ पर भी शो कर रही है, यहाँ पर भी शो कर रही है। तो हालांकि देखिएगा बताना चाहूंगा दो जगह फीस नहीं लगती है, ये इसलिए यहाँ पर फीस शो कर रही है क्योंकि फीस आपकी यहाँ पर प्रॉफिट में से माइनस नहीं हो पाई। ठीक है, इसलिए आपका जो नुकसान हुआ है वो इतना हुआ है और उसमें से ऊपर आपकी इतनी फीस इसमें ऐड हो गई है, तो ये भैया आपका प्रॉपर नुकसान है। इसका मतलब ये होता है, यानी यानी सपोज कीजिए आपका जैसा कि नुकसान भी कितना हुआ है 0.28, ये अपना नुकसान हुआ है। ठीक है, इसमें आपकी trading फीस कितने लग गए 0.32, तो टोटल आपका जो नुकसान बनता है यहाँ पर 0.6, ये आपका नुकसान हुआ है। ठीक है, अब मैं यहाँ पर देखिए थोड़ा क्वांटिटी सेल करना चाहूंगा। ये देखिएगा लगातार मेरा जो इसमें जो अपना software है वो यहाँ पर बोल रहा है कि मार्केट सेलिंग में जाने का है, तो एक मिनट टाइम फ्रेम पे चेक कर सकते हैं, यहाँ भी मार्केट सेलिंग पे है, पांच मिनट में यहाँ पर लगभग मार्केट यहाँ पर देखिएगा साइडवेज चल रहा है, लेकिन पांच मिनट टाइम फ्रेम पे यहाँ पर सेलिंग अगर बनता है तो डेफिनेटली मार्केट गिरेगा। और एक मिनट टाइम फ्रेम पे देखिएगा लगातार भी मार्केट के अंदर गिरावट देखने के लिए मिल रही है। ठीक है, तो इस तरह सर आप trading कर सकते हो, इस तरह trading करके आप पैसा बना सकते हो। और देखिएगा बिटकॉइन जो होता है काफी ज्यादा ट्रेंडिंग वाइज चलता है, इसमें ट्रेंड फॉलो होता है मार्केट का, तो डेफिनेटली ट्रेंड के अकॉर्डिंग काम करके आप इजीली यहाँ से पैसा अर्न कर सकते हो। और software की आप यहाँ पर सिंपल सी मदद लो, क्यों? क्योंकि वो software आपको हर चीज बताएगा भाई मार्केट में करना क्या है। जैसे देखिए दिखाना चाहूंगा, जैसे कि यहाँ पर मैं आ जाता हूँ और ये देखिएगा सेल सिग्नल यहाँ से जनरेट हुआ था, कितना इसका प्राइस था, तो इसका प्राइस विंडो में अपन ओपन कर देता हूँ, ये रहा डाटा विंडो।
ये देखिएगा सेल सिग्नल यहाँ से जनरेट हुआ था। इस कैंडल का क्लोजिंग प्राइस कितना है आपको यहाँ दिखाई देगा, इस पॉइंट पे देखिएगा कितना है, बासठ हजार दो सौ साठ रुपए इसका क्लोजिंग है। उसके बाद देखिएगा मार्केट नीचे गिरा, धड़ाधड़ मार्केट नीचे गिरा। इसका लोअर पॉइंट देखिएगा साठ हजार पांच सौ। सर दो ढाई हजार का पॉइंट का मूवमेंट यहाँ पर मिला आपको। आप यहाँ पर कितना प-, प-, मतलब कि मुनाफा बना सकते थे, हजार पांच सौ पॉइंट आपको इजीली मिल जाता, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर एक तरफा मूवमेंट होता है। इसके बाद थोड़ा इसका पीछे चलते हैं, थोड़ा पीछे इसका रिकॉर्ड चेक करते हैं। ये देखिएगा यहाँ सेल सिग्नल जनरेट हुआ था कितने पर, चौसठ हजार तीस से। वो देखिएगा लगातार मार्केट नीचे गिरा, यहाँ पर इसने एग्जिट करवाया, फिर यहाँ से देखिए मार्केट नीचे गिरा, फिर इसने देखिए मार्केट पलटा यहाँ से, तो देखिए लगातार भी मार्केट एकदम नीचे गिरा। तो सिंपल सी बात यही कहना चाहूंगा, बिटकॉइन जो होता है ट्रेंड फॉलो करता है, यहाँ पर जो काम करने वाले जिनको ज़्यादा नॉलेज भी नहीं होता वो भी काम कर सकते हैं। अब एक मेरे पास क्वेश्चन आया था, सर ये तो हो गई फ्यूचर की वाली बात, अब बात आती है कि यहाँ पर बिटकॉइन के अंदर हम यहाँ पर ऑप्शन में कैसे काम करें। ऑप्शन में काम करने सिंपल से यहाँ पर आप इसके ना ऑप्शन लिखा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप ऑप्शन पे क्लिक करते हो यहाँ पर देखिएगा ऑप्शन के रिगार्डिंग आपको सारी इंफॉर्मेशन आ जाती है। अभी देखिएगा करंट में आपको जो ऑप्शन की वैल्यू चल रही है आपको सारी यहाँ पे शो करेगी विथ स्ट्राइक प्राइस, और ये अब देखिएगा ओपन इंटरेस्ट, ये बिड क्वांटिटी, बिड की मतलब प्राइस, और ये मतलब कि मार्क प्राइस यानी कि एल टी पे आस्क प्राइस। तो यहाँ पर आपको सारी चीजें शो करती है। आपका जितना मार्जिन हो उसके हिसाब से आप यहाँ पर ट्रेड कर सकते हो। जैसे कि आप ये ऊपर का जो हिस्सा है आप चेक कर सकते हो, ये लेफ्ट साइड का हिस्सा, ठीक है, और ये राइट साइड का हिस्सा, यानी कि कॉल पुट हमें यहाँ पर टोटली यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। अब सपोज कीजिए यहाँ पर इकसठ हजार की यहाँ पर ये मिड वैल्यू है। अब जैसे आपको क्या लगता है मार्केट क्या कर सकते हैं, सिंपल से मैं चार्ट में यहाँ पर आया हूँ, मुझे लग रहा है कि मार्केट के अंदर गिरावट आ सकती है और जैसे सेल सिग्नल जनरेट होगा मैं सेल करूंगा, ठीक है। गिरावट मतलब हमें पुट ऑप्शन बाय करना होता है। और यहाँ पर बताना चाहूंगा इसमें आप कॉल पुट सेलिंग भी कर सकते हो। जब हम निफ्टी बैंक निफ्टी ऑप्शन में काम करते हैं तो वहां पर हम कॉल पुट सेल नहीं कर पाते, लेकिन आप यहाँ पर कॉल पुट सेल भी कर सकते हो, ठीक है। अब सपोज कीजिए यहाँ पर मैं इकसठ हजार का यहाँ पर यही मतलब निकाल लेता हूँ। इकसठ हजार का देखिएगा ये अपना इस तरफ का कॉल है, ऊपर देखिएगा लिखा हुआ कॉल और राइट साइड का पुट है, ठीक है। तो इकसठ हजार का मैं यहाँ पर पुट ऑप्शन यहाँ पर निकाल देता हूँ। जैसे कि मैं इस पर क्लिक करूंगा, जैसे मैं इस पर क्लिक करूंगा तो इकसठ हजार का पुट मेरा मतलब कि यहाँ पर आ जाता है। उसकी वैल्यू मुझे यहाँ पर देखिए दिखाई दे रही है, ये मुझे एल टी पी दिखाई दे रही है, इसका ओपन इंटरेस्ट ये दिखाई दे रहा है, सारी चीज यहाँ पर शो कर रही है। अब सपोज कीजिए मुझे इसके अंदर ट्रेड करना है, अब इसको मुझे क्या करना है, मुझे बाय करना है कि सेल करना है, तो इस ऑप्शन को आप बाय भी कर सकते हो सेल भी कर सकते हो, ठीक है। जैसा आपको लग रहा है भाई मार्केट नीचे ही गिरेगा, ठीक है, तो आप इसको क्या करो डायरेक्ट बाय करो। और आपको लग रहा है कि नहीं यार मैं तो इसको सेल करना चाहता हूँ, सेल भी आप कर सकते हो, मार्जिन की कोई टेंशन आपको नहीं होने वाली, ठीक है। बाय पे जब क्लिक करोगे सिंपल सा मार्केट पे क्लिक करके जो भी क्वांटिटी आप मतलब करना चाहते हो तो वहां पे आप रखो और उसको बाय कर सकते हो। सेल करने के लिए सिंपल सा सेल पे क्लिक करो, यहाँ पर जो भी क्वांटिटी आप रखना चाहते हो उसके हिसाब से मतलब कि यहाँ पर सेल कर सकते हो। और कॉल पुट में भी यहाँ पर क्वांटिटी चलती है।
ठीक है, यहाँ पर ऐसा नहीं भी आपको पूरा मतलब इसी प्राइस पर आपको ये ट्रेड करना पूरा मतलब मार्जिन लगेगा, ऐसा कुछ नहीं। जितना आपके जेब में पैसा उतनी उसके अकॉर्डिंग आप काम करो। ठीक है, तो यहाँ पर देखिएगा आप, जैसे मैं दस क्वांटिटी मैंने यहाँ पर सिलेक्ट कर रखी है, तो यहाँ पर देखिएगा मैं यहाँ पर इसको सेल भी कर सकता हूँ इस क्वांटिटी से, इस प्राइस से। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पर कॉल पुट में आप काम कर सकते हो, इजीली काम कर सकते हो। जैसे मैं दस क्वांटिटी यहाँ पर देखिए सेल करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर मार्जिन कितना लग रहा है, लगभग छह यूएसडी यहाँ पर लग रहा है। इसमें मैं जैसे ही क्लिक करूंगा तो मेरा सामने से मार्केट देखिए यहाँ पर सेल हो चुका है, ये आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पर नीचे जाऊंगा तो यहाँ पर मुझे देखिएगा जो पोजीशन है, यहाँ पर पोजीशन मेरे को मिल जाएगी देखने के लिए। अब पोजीशन में यहाँ पर आऊंगा, देखिए मुझे साइज यहाँ पर दिखाई दे रही है और कितना मार्जिन मेरा होल्ड हुआ वो दिखाई दे रहा है। एंट्री प्राइस सब देखिए मेरी 530 से एंट्री प्राइस आई है। ठीक है, अब मार्केट प्राइस कितनी चल रही है, 535 की मार्केट प्राइस चल रही है, तो ये आपको यहाँ पर दिखाई दे रही होगी। अब लेकिन जैसे मार्केट अगर ऊपर भाग जाता, कुछ अगर उल्टा मेरे साथ हो जाएगा तो क्या होगा, 835 पे जाके ऑटो स्क्वायर ऑफ मेरी पोजीशन हो जाएगी। ठीक है, अब मार्जिन मतलब कि इसमें कितना लगा मेरा मार्जिन, यहाँ पर लगभग 11 डॉलर यहाँ पर लगभग मार्जिन ब्लॉक कृष्ण कर दिया। कितना लॉस प्रॉफिट हो रहा है तो यहाँ पर चेक कर सकते हैं, लगभग जीरो पॉइंट जीरो नाइन मतलब कि वन नाइन यूएसडी यहाँ पर मेरा लगभग इसमें लॉस प्रॉफिट चल रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। अब सर बात आती है यहाँ पर कितना मेरा मार्जिन मेरा लगा है, तो फिर से मैं क्लिक करूंगा तो यहाँ पर जैसे मैं आऊंगा, यहाँ से देखिएगा आने के बाद मैं सिंपल से यहाँ पर आऊंगा चाहूंगा, यहाँ पर देखिएगा जीरो दशमलव वन नाइन ये मेरा यूएसडी यहाँ पर मार्जिन लगा है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिएगा इतना मार्जिन मेरा लगा है, इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो सर आज आपने सीखा कि कैसे इसके अंदर Delta Exchange के अंदर कैश फ्यूचर उसमें फ्यूचर में काम किया जाता है, कैसा ऑप्शन में काम किया जाता है, वो सारी चीज मैं आपको क्लियर कर दी है। ठीक है, अब हमारी पोजीशन चेक कर लेते हैं। पोजीशन के अंदर देखिएगा क्या हो रहा है करंट में। तो देखिए हमने क्या किया था, 530 पे सेल किया है और 513 करंट पे चल रहा है। अभी देखिए हमारा प्रॉफिट चल रहा है करंट में, और जो प्रॉफिट आपको दिखाई दे रहा है ना सर, ये प्रॉफिट अभी करंट में आप देखिएगा यहाँ पर आपको इस तरह से शो कर रहा है। ये प्रॉफिट आपका जो लगभग है ना ब्रोकरेज कटने के बाद ये आपका शो कर रहा है। ठीक है, ब्रोकरेज कटने के बाद आपका प्रॉफिट यहाँ पे शो कर रहा है। ऐसा नहीं है भाई मतलब हमने 530 से सेल किया था, अभी इतने प्राइस चल रही है और हमें इतना से दिख रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। ये ब्रोकरेज कट होने के बाद शो कर रहा है। जैसे अपना ब्रेक इवन पॉइंट अगर मैं बात करूं, देखिएगा 525 पे आ गया, तो 525 अपना ब्रेक इवन पॉइंट है, वहां पर मुझे नो लॉस नो प्रॉफिट में मतलब पोजीशन जाएगी। लेकिन 526 अगर हो गया मार्केट, 527 अगर हो गया तो मतलब वहां पर मुझे नुकसान लग रहा है, यहाँ पर ये शो करता है। ठीक है, तो इस तरह से आप यहाँ पर trading कर सकते हो। इस तरह से trading करके हजारों लाखों रुपए पर डे बना सकते हो। यहाँ पर Software आपकी काफी मदद करने वाला है, क्योंकि, क्योंकि Software जो होता है मार्केट के ट्रेंड के हिसाब से आपको चाहिए बता देता। अभी आप चेक कर सकते हैं बिटकॉइन का जो टोटल ओवरऑल ट्रेंड चल रहा है लगातार नेगेटिव चल रहा है। ठीक है, तो आपको सिंपल सा करना क्या है, यहाँ पर सिंपल सी बात है, अगर लगातार नेगेटिव है तो आप यहाँ पर सेलिंग करो फ्यूचर, और अगर आप पुट पुट यानी पुट में क्या होगा, जब मार्केट गिरता है तो क्या होता है, पुट बढ़ता है, ठीक है। तो आप यहाँ पर पुट भी मतलब बाय कर सकते हो, कॉल भी बाय कर सकते हो, सारी चीजें करके आप यहाँ पर ये काम कर सकते हो, ठीक है। तो मैंने एग्जांपल के लिए सारी चीजें मैंने आपको बताई थी। मैं पोजीशन को यहाँ पर एग्जिट कर देता हूँ, ठीक है। अभी देखिए थोड़ा सा नुकसान हो रहा है, थोड़ा वेट करता हूँ मैं, इसके बाद थोड़ा सा मतलब इसमें ब्रेक इवन पर निकाल दूंगा इसको मैं, ठीक है। तो आशा करता हूँ जानकारी आपको अच्छी लगेगी। और यहाँ पर देखिएगा कुछ लोग बोलेंगे फंड पे इन पे आउट कैसे करते हैं, तो सिंपल सा आप यहाँ पर क्लिक करोगे, यहाँ पर देखिएगा फंड एड यहाँ पर कर सकते हो, यहाँ विथड्रॉल यहाँ पर कर सकते हो। सपोज कीजिए मुझे विथड्रॉ करना है तो कैसे करूंगा, सिंपल सा आपको यहाँ पर विथड्रॉ पे क्लिक करना है। जैसे आप विथड्रॉ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर कितना अमाउंट आप मतलब कि ट्रेड करना चाहते हो, कितना विथड्रॉ करना चाहते हो यहाँ पर आएगा। कम से कम आप पांच सौ रुपये यहाँ से विथड्रॉ कर सकते हो और मैक्सिमम आप कितनी कर सकते हो। सपोज कीजिए मैंने पांच सौ यहाँ पर सिलेक्ट किया, ठीक है। तो विथड्रॉ जब करूंगा तो यहाँ पर मेरी ये बैंक यहाँ के अंदर बाय डिफॉल्ट इसने ले ली, तो विथड्रॉवल फीस यहाँ पर लगती है, जो कि यहाँ पर देखिएगा कितनी लगती है बताना चाहूंगा। जैसे कि हजार रुपए का मैं अमाउंट यहाँ पर डालता हूँ तो यहाँ पर पांच रुपए मेरा यहाँ पर देखिएगा ट्रांजेक्शन चार्ज कटेगा एक, ठीक है। तो यहाँ पर सपोज कीजिए मैं 500 यहाँ पर भी एक एग्जांपल के लिए करके देखना चाहता हूँ, तो मैं पाँच सौ रुपये यहाँ पर अगर मैं एग्जिट मतलब कि विथड्रॉ करूंगा तो ढाई रुपये मेरी फीस इसमें कट जाएगी। मुझे लगभग जो डीमेट अकाउंट में सॉरी मेरा बैंक अकाउंट है उसके अंदर लगभग चार सौ संतानवे रुपये पचास पैसा मुझे मिल जाएगा। तो यहाँ इसको सबमिट कर देता हूँ। जैसे मैं सबमिट पे इसको क्लिक करूंगा तो यहाँ पर देख सकते हैं ये ओटीपी मांगेगा, ओटीपी जो आएगा अपने मेल पे आएगा। तो ये ओटीपी है ना, आपको मेल पे जाना है। यहाँ पर देखिए लिखा भी होगा, ये देखिएगा मेल, जो आपने मेल इसके अंदर मेंशन किया जिससे आप लॉगिन करके बैठे हो उसी मेल आईडी पे आपको ओटीपी जाएगा। तो सिंपल सा आपको आपकी मेल आईडी चेक करना है, मेल आईडी पे जो ओटीपी आया है वो आपको यहाँ पर एंटर करना है। इसके बाद ही यहाँ पर आप यहाँ पर इसको सबमिट कर सकते हो, ठीक है। तो मेरा ओटीपी यहाँ पर मैं एंटर कर देता हूँ, ये देखिएगा मैंने ओटीपी यहाँ पर एंटर कर दिया है और इसको सबमिट कर देता हूँ। तो मेरा यहाँ पर देखिएगा विथड्रॉल रिक्वेस्ट क्या हुआ, रिसीव हो चुका, अप्रूवल हो चुका है। अब ये थोड़ी देर बाद मतलब कि है ना ये बैंक में क्रेडिट हो जाएगा। अभी देखिए यहाँ पर लिखा आ रहा है कि अमाउंट मैंने इतना दिया है और यहाँ पर देखिएगा मेन अकाउंट या I am P S, ये मतलब कि डेट और यहाँ पर अवेटिंग फॉर द प्रोसेसिंग, ये अवेटिंग प्रोसेसिंग लिखा आ रहा है, ठीक है। अब इसको यहाँ पर आप रिफ्रेश करके भी चेक कर सकते हो भी अभी करंट में क्या पोजीशन है इसकी। तो यहाँ पर ये अवेटिंग अभी करंट में लिख के आ रहा था, तो मैं इसको रिफ्रेश कर देता हूँ। रिफ्रेश करूंगा, देखिए अवेटिंग यहाँ पर लिखा रहा थोड़ी देर बाद, लेकिन ये डीमेट मतलब कि अकाउंट के अंदर, बैंक अकाउंट के अंदर ये, ये मतलब कि क्रेडिट होने वाला है, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, मैं सारी चीजें आपको क्लियर करके मैंने दिखा दी है कैसे क्या इसमें ट्रेड होता है, वो सारी चीजें मैं आपको बता चुका हूँ। आशा करता हूँ दोस्तों आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye and thank you for the watching.